हलो फ्रेंड वेलकम बैके निव वीडियो मेरे नामे दीपकु स्वागत आप सभी का दीव टेग यूटूब चैनल में गाइज आपको इस चैनल पर टेग इंटरनेट प्रोब्लम विसॉलूशन एप्रोवियो मॉबाइल टिप साधी से रिलेटेड वीडियो मिलेगी अगर आपने अभी तक दीव टेग यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इतनी मैनत करने पर भी अगर सब्सक्राइब नहीं बढ़ते है तो गाइस निरास होती है तो गाइस दीव टेग यूटूब चैनल को सब्सक् उसकी क्या वजय हो सकती है वजय होने के साथ साथ उसका सोलूसन जो मैं आज आपको देने वाला वह 100% आपके हर एक डवाइस में वर्क करेगा तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस मेरी आप से अगेन रिक्वेस्ट है अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो प् आपको करना क्या है आपको अपना इंटरनेट ओन करना है ओन करने के बाद आपको अगर यहां पर इंटरनेट सो जाता है या फिर चल जाता है तो ठीक है अगर नहीं चलता है तो गाइस आपको अपना इंटरनेट ओन करने के साथ अपने फोन को स्वीच ओफ करना होगा चीज चेक करने है, हो सकता है कि आपने sim first में आपका internet है और आपने sim 2 में active क्या हुआ है, तो जब sim 2 में active होगा, तो first में कैसे चलेगा तो एक बार ये check कर लिजेगा, अगर इससे आपकी problem का solution हो जाता है, तो ठीक है, अगर इससे बाद भी आपका internet नहीं चल रहा है, तो उसका एक last solution यहीं होगा, जैसे sim 2 में मैं, आप sim 2 को open करते हैं guys, open करने के बाद, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे जो सबसे नीचे career network होता है, वो उस पे जाना है, और इसको auto पे select कर देना है auto पे select करेगा, तभी आपका जो network है, वो auto network लेगा जो भी available होगा, उसको ले लेगा default में नहीं होगा, इससे अगर आपका internet चल जाता है, तो guys ठीक है, अगर इससे भी नहीं चलता है तो last जो हमारे पास option बचता है, वो यह access point name और यह जो last option है यह 100% नहीं, guys 200 यह 300 जीतना भी चलना ही चलना है, इसके थुरूर तो चलना ही है, अब यह last option है अगर इससे पहले जितने भी मैंने आपको चीज़े बताई है, अगर उनसे चल जाता है तो ठीक है, अगर उनसे नहीं चलता है, तो जब जागे आपको APN में आना है, APN में आने के बाद default APN आपको जो भी होगा जैसे यहां पर यह पूरा default APN है इसमें आपको कुछ नहीं करना आपको plus के आइकन पर क्लिक करना है plus का आइकन आपको हर एक device में मिल जाएगा, एक new APN बनाने के लिए तो आपको new APN बनाना है यहां पर तो सबसे पहले आपको name में क्या लिखना है, name में आपको लिखना है यहां पर internet only internet internet के अलावा आपको इसमें कुछ नहीं लिखना है इसको save कर देना है अगर आपके पास geo है तो geo वालो को मैं आप यहां पर अगर आपको लिखना है geo 4G geo 4G से अगर आपको चल जाता है ठीक है अगर नहीं चलता है तो आपको यहां पर लिखना है geo net अगर इन से चल जाता है इन से तो चलना ही चलना है अब बात करते हैं ATL वालो के लिए ATL वालो को APN में लिखना है ATL GPRS dot com यह लिखना है गाइस इसके बाद next आता है Vodafone तो Vodafone के लिए दो possibility है अगर आपको यहां पर लिखना है Vodafone dot net यह अगर आपको active हो जाता है तो ठीक है नहीं तो आपको simply www लिखके save कर देना है उससे आपका चल जाएगा अब गाइस next आता है idea तो idea में आपको क्या करना है idea में आपको simple इस तरी के से internet लिखना है जिस तरी के से आपने name में लिखा था वो लिखने के बाद आपको APN save करना है और जो बाकी में आपको setting बताऊंगा वो भी सब कुछ same रहेगी बस APN में चेंज होगा network के हिसाब से तो अगर आपके बास bsnl है तो bsnl वालों को लिखना है यहापे bsnl.net या फिर bsnl.net तो गाइस इस तरी के से यहाप पर आपने possibility के हिसाब से APN में वो लिख लेजिएगा तो मैं यहापे लिख लेता हूँ geonet जैसे कि मेरे पास geocasim है तो यह लिखने के बाद proxy port no set रहेगा username पर आते हैं तो username में आपको यहापे लिखना है internet internet में गाईस यहापे username में जो आई है न वो आपको small में लिखना है जैसे कि आपने name में capital में लिख था बट यहापे आपको small में लिखना है यह लिखना है server पर आते है तो आपको यहापे simple आपको www.gle.com लिख देना है इसके बाद ही save करना है save करने के बाद mmhc, mms, proxy, mms, spot यह तीनो no set रहेगे mcc, mnc जो अगर आपने बिल्कुल भी change किया न तो आपका nets तो छोड़ो कुछ भी नहीं चलेगा mcc, mnc बिल्कुल भी change नहीं करनी है अगर आप और कोई वीडियो देख रहे हो और उसमें बताया जा रहा है कि जैसे यहापे 870 लिखा हुआ है आप इसको कुछ और लिख दीजेगा कम लिख दीजेगा या ज्यादा तो guys मैं guarantee लेता हूँ आपका APN ही save नहीं होगा internet चलाने के तो दूर के बाद है तो इनको बिल्कुल भी छेड़काने मत करना next आते है guys authentication type तो authentication type जो है वो आपका no set रहेगा no set रहने के बाद next आते है APN type तो APN type में अगर यहां पर default यह लिखा हुआ है तो ठीक है अगर नहीं लिखा हुआ है तो इसको लिख लेना है लिखने के बाद APN protocol APN protocol में guys आपको अगर IPv4 पर किलिक है अगर आपका या फिर IPv6 पर किलिक है तो वहां से अठा के आपको लाश्ट आले पर किलिक करना है IPv4-IPv6 पर और ऐसे ही आपको APN roaming protocol में भी करना है यहां पर भी आपको IPv4-IPv6 पर किलिक करना है और उसके बाद जो ब्यार होता है यहां पर आपको अने specified ही रखना है इसको रखने के बाद आपको यह जो setting है यह save कर लेनी है अब यहां पर आप देख सकते हो आपको अपने device में इस तरीके से दो APNs हो गए अब जो default एपन है अगर आपका internet on है फिर भी नहीं चल रहा है तो guys इस वाले APN को start कीजेगा start करने के बाद आपका जो internet है यहां पर on होगा और आपको ओपर भी सोगा और guys guarantee है इस बात की कि आपका internet 100% चल ली जाएगा तो guys इस तरीके से आप अपने internet को active कर सकते हो अगर आपका नहीं चल रहा है तो guys अगर आपको यह video अच्छे लगते है तो please video को like करना चैनल को subscribe करना मिलते हैं तो बगर एक नहीं वीडियो के साथ तब देख स्यू लेटर बाए